नमस्कार दोस्तों, आज के इस नोटिफिकेशन में हम बात करने वाले हैं RCB recruitment 2020 के बारे में। रीजनल सेंटर ऑफ बायोटेक्नोलॉजी में वैकेंसी आई हुई है और ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब की कैटेगरी में आता है। अगर हम बात करें वैकेंसी की तो दोस्तों यहाँ पे मल्टीटास्किंग स्टाफ की वैकेंसी है, इसके अलावा डाटा एंट्री ऑपरेटर की वैकेंसी है, साथ ही Manager की वैकेंसी है, साइंटिस्ट की वैकेंसी है। वहीं अगर हम बात करें तो Accountant की भी वैकेंसी है और यहाँ पे असिस्टेंट, प्रोजेक्ट Manager और इसके साथ साथ और भी कई सारे पदों पर भर्ती होने वाली है। टोटल वैकेंसी यहाँ पे 25 सीटें होंगी। सैलरी की बात करें तो यहाँ पर मिनिमम 30,000 से लेकर के 1,80,000 तक का आपको यहाँ पे सैलरी पैकेज मिलेगा। जॉब लोकेशन की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया आपकी जॉब होगी और फॉर्म के भरने की जो लास्ट डेट है वो 19 मई 2020 है। तो इसी के बारे में आज मैं आपको दूंगा सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे Talk with Punit channel पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितनी भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। मैं रोजाना आपके लिए गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशंस लाता रहता हूँ, साथ ही उससे रिलेटेड एग्जाम पैटर्न और लास्ट ईयर्स के पेपर्स भी आपको प्रोवाइड करता हूँ। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं वैकेंसी के डिटेल्स की। तो दोस्तों यहाँ पर जो पहली वैकेंसी है वो है चीफ साइंटिफिक ऑफिसर की, CSO की वैकेंसी है। यहाँ पर एक सीट है और वहीं अगर हम बात करें चीफ साइंटिस्ट की तो यहाँ पर उसके लिए एक सीट है। Manager की यहाँ पर 2 वैकेंसी है, साथ ही साइंटिस्ट की 3 वैकेंसी, प्रोजेक्ट Manager की 1 वैकेंसी। इसके अलावा अगर हम बात करें ग्रांट एडवाइज़र की तो यहाँ पर 3 सीटें हैं। सिस्टम एनालिटिक्स की यहाँ पर एक सीट है। इसके अलावा यहाँ पर सीनियर लीजियन असिस्टेंट की यहाँ पर एक सीट है और सीनियर अकाउंट्स असिस्टेंट की यहाँ पर एक सीट। इसके अलावा अकाउंट असिस्टेंट की यहाँ पर 3 सीटें हैं। डाटा एंट्री ऑपरेटर की यहाँ पर 3 सीटें हैं। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे अकाउंट्स असिस्टेंट की सीनियर की वैकेंसी है, दूसरी यहाँ पे जूनियर की वैकेंसी है। ठीक है, तो जूनियर की 3 है और सीनियर की 1 सीट है। इसके अलावा डाटा एंट्री ऑपरेटर की यहाँ पे 3 सीट है, साथ ही टेक्निकल असिस्टेंट की यहाँ पर 1 सीट, फ्रंट ऑफिस असिस्टेंट की यहाँ पर 1 सीट है, सेक्रेटरीट असिस्टेंट की यहाँ पर 1 सीट है, मल्टीटास्किंग स्टाफ की यहाँ पे 2 सीटें हैं। टोटल मिलाकर के यहाँ पर 25 पदों पर भर्ती होने वाली है। तो दोस्तों जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई करना चाहे अप्लाई कर सकते हैं। सभी के लिए वैकेंसी है, 10वीं 12वीं डिप्लोमा, ग्रेजुएट, बैचलर सभी के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। ठीक है, अब अगर बात करते हैं SBT category के लिए तो दोस्तों यहाँ पर जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन प्रोवाइड किया हुआ है उसमें आपको इसकी सारी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पर 10th वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही पोस्ट ग्रेजुएट, इसके अलावा MTech, BTech और MSc और MCA वाले कैंडिडेट्स भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम यहाँ पे 18 साल से लेकर के 55 साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। सारी जानकारी आपको इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में प्रोवाइड की हुई है। साथ ही यहाँ पर एक्सपीरियंस की बात करें तो देखिए यहाँ पर कुछ पोस्ट एक्सपीरियंस वाले हैं, कुछ बिना एक्सपीरियंस वाले। ठीक है, तो यहाँ पे मिनिमम यहाँ पर 1 साल से लेकर के 10 साल तक का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा हुआ है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यहाँ पर देखिए सभी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर 1000 रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस है। सिर्फ SC ST physical handicap और वुमेन को छोड़ करके बाकी जितने भी जनरल OBC वाले और EWS वाले कैंडिडेट्स हैं उनके लिए यहाँ पर 1000 रुपये का आपका एप्लीकेशन फ़ीस लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर SC ST physical handicap और वुमेन कैंडिडेट्स को नहीं पे करना होगा, उनके लिए यहाँ पर छूट दिया हुआ है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको फ्री भी मिल रहा है, आप इस फॉर्म को फ्री भर सकते हैं जो भी कैंडिडेट्स हैं SC ST और फिजिकल हैंडीकैप में। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि जो भी आपके फ्रेंड्स हो या फिर कोई आपका कलीग्स हो तो उनको भी इस वैकेंसी के बारे में जानकारी मिल जाए। अगर हम बात करें एप्लीकेशन मोड की, तो यहाँ पर जो इसके लिए होगा आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा, ठीक है। कैसे फिल करना है वो सारा कुछ आज मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन प्रोवाइड किया है, ठीक है। दो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और दो अप्लाई के लिंक्स हैं, ठीक है। तो जिसके लिए भी आपको अप्लाई करना है उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको पढ़ लेना है, ठीक है। और उसके बाद वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगा अप्लाई now का, उस अप्लाई now के लिंक पर क्लिक करके आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। वहाँ पर जाने के बाद आपको पूरे फॉर्म को फिल करना होगा और अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को सेंड करना होगा और उसके बाद अपना प्रिंट आउट निकाल लेना, ठीक है। सारा डॉक्यूमेंट आपको स्कैन करके अटैच करना होगा वहाँ पे, ठीक है। फोटो के साथ सिग्नेचर और उसके बाद में सारे डॉक्यूमेंट्स को अटैच कर देना होना होगा। आपको ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म फिल करना होगा, ठीक है। सारी जानकारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, तो जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई करना चाहे अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि जितनी भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए नॉलेज के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।